नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। हम कर रहे हैं आधुनिक काल के वस्तुनिष्ठ प्रश्न। ये प्रश्न पांडे बंधुओं की पुस्तक हिंदी साहित्य एवं भाषा का वस्तुनिष्ठ इतिहास से लिए गए हैं। लेकिन ये प्रश्न आप ये ध्यान में रखें कि आने वाले समय में जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, उन कॉम्पिटिटिव चाहे वो पीजीटी, टीजीटी या नेट है, उन सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो आइए आज के प्रश्न देखते हैं। पिछले वीडियो में हमारा भारतेंदु युग पूर्ण हो चुका था। आज हम द्विवेदी युग करेंगे। द्विवेदी युग को जागरण सुधार काल भी कहा गया है और इसके साथ साथ इसे हिंदी साहित्य का गान, ज्ञान कांड भी कहा जाता है। हिंदी साहित्य का ज्ञान कांड किसको कहा गया है? द्विवेदी युग को कहा गया है। इसे जागरण सुधार काल भी, इसका दूसरा नाम क्या है? जागरण सुधार काल है। ये बात आप ध्यान में रखें। महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर इनका नाम, इस काल का नाम द्विवेदी युग रखा गया है। द्विवेदी जी ये मानते हैं कि साहित्य ज्ञान की संचित राशि है। ये किसके विचार हैं? द्विवेदी जी के विचार हैं। और साहित्य के जो तीन आदर्श माने गए हैं, नैतिकता, उपदेशात्मकता और सौउद्देश्य मूलक, यानी जो भी साहित्य की रचना की जाए उसमें नैतिकता का ध्यान रखा जाए और वो किसी विषय के बारे में उपदेश देता हुआ प्रतीत हो, इसके साथ साथ उसमें उद्देश्य समाहित हो, ऐसा ही साहित्य समाज के लिए उपयोगी होता है। तो यहाँ पर देखें, डॉक्टर नगेंद्र ने द्विवेदी काल को क्या कहा है? जागरण सुधार काल का नाम दिया है। किसने दिया है? डॉक्टर नगेंद्र ने दिया है। इसकी समावधि जो इन्होंने मानी है 1900 ईस्वी से लेकर 1918 ईस्वी तक इन्होंने स्वीकार की है, यानी समय काल 1900 से पहले का जो समय है ये भारतेंदु युग के नाम से जाना जाता है और 1900 से जो समय प्रारंभ होता है 1918 तक का जो काल है ये द्विवेदी युग के नाम से जाना जाता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने द्विवेदी युग को नई धारा द्वितीय उत्थान के अंतर्गत रखा तथा इसकी जो समय अवधि है वो सन अठारह सौ तिरानवे से 1918 तक स्वीकार की है। कई बार पूछा जा सकता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने द्विवेदी युग की समय सीमा क्या निर्धारित की है, तो अठारह सौ तिरानवे से 1918 ईस्वी स्वीकार की है, ये ध्यान में रखें। और इन्होंने इसे नई धारा द्विवेदी उत्थान के अंतर्गत शामिल किया है। द्विवेदी मंडल काल क्रमानुसार अगर कवियों की हम बात करें तो सबसे पहला जो नाम यहाँ पर लिया जा सकता है वो है श्रीधर पाठक का। इनका जो समय काल है अठारह ईस्वी से 1928 ईस्वी तक इनका समय माना गया है। और खड़ी बोली के प्रथम स्वच्छंदतावादी कवि अगर किसी को कहा जा सकता है तो वो श्रीधर पाठक को कहा जा सकता है। ये आप ध्यान में रखें, एक नंबर के प्रश्नों में अपना ये प्रश्न विशेष स्थान रखता है। उसके बाद श्रीधर पाठक ने ब्रज भाषा में मौलिक काव्य, जिसका नाम है कश्मीर सुषमा की रचना की और कब की? 1904 ईस्वी में इन्होंने इस काव्य की रचना की है। श्रीधर पाठक द्वारा अनुदित काव्य ग्रंथ, जिसमें सबसे पहले नाम लिया जा सकता है गडरिये और दार्शनिक। ये किसका है? शेफर्ड एंड फिलास, फिलासफर जो मूल रचना है और किसकी है ये? ग्रे की रचना है। इस रचना का इन्होंने अनुवाद किया था जिसका नाम है गडरिये और दार्शनिक। शेफर्ड एंड फिलोसफर रचना का नाम है, ग्रे की ये रचना है और जो अनुदित रचना मिलती है श्रीधर पाठक द्वारा जो अनुदित की गई है वो है गडरिये और दार्शनिक। उसके बाद अठारह सौ छियासी ईस्वी में हर्मिट जो कि गोल्ड स्मिथ की रचना है उसका अनुवाद इन्होंने किया एकांतवासी योगी के नाम से और किस बोली में किया? खड़ी बोली में इसका अनुवाद इन्होंने किया है श्रीधर पाठक ने। ये आप ध्यान में रखें। उसके बाद जो रचना है डेजर्ट विलेज, ये भी गोल्ड स्मिथ की रचना है। अठारह सौ नवासी ईस्वी में इन्होंने ब्रज भाषा में इसका अनुवाद किया और रचना का नाम क्या रखा? उजड़ ग्राम। उसके बाद ट्रेवलर, ये भी गोल्ड स्मिथ की रचना है। इस रचना का 1902 ईस्वी में अनुवाद किया और खड़ी बोली के द्वारा इसको अनुदित किया गया। रचना का नाम इन्होंने रखा श्रांत पथिक। ट्रेवलर श्रांत पथिक नाम से इसको अनुवाद किया। रचना किसकी है? गोल्ड स्मिथ की रचना है। उसके बाद ऋतु संहार, जो कि कालिदास की रचना है, इसका जो अनुवाद किया वो ब्रज भाषा में किया और नाम इन्होंने वही नाम रखा ऋतु संहार। ये वही नाम इन्होंने रखा, नाम में परिवर्तन नहीं किया, केवल भाषा में इन्होंने परिवर्तन किया। यानी जो अनुदित काम किया वो किस भाषा में किया? ब्रज भाषा में। इसके बाद देखें श्रीधर पाठक की खड़ी बोली में मौलिक कृतियों की अगर बात करें तो उसमें सबसे पहले है वनाष्टक देहरादून 1915 ईस्वी में, भारत गीत 1928 ईस्वी में, जगत सच्चाई सार बहुत महत्वपूर्ण रचना है, स्वर्गीय वीणा, धन विजय, सांध्य अटन ये भी बहुत महत्वपूर्ण रचना है। इसमें प्रकृति का विनाशकारी रूप इन्होंने चित्रित किया है। इसके बाद गुणवंत हेमंत इनकी जो रचना है ये खड़ी बोली की प्रथम रचना मानी जाती है। इसके साथ साथ जो सुखदर्श इनकी रचना है ये रहस्यवादी रचना है। तो इन रचनाओं को आप यहाँ पर ध्यान में रख सकते हैं।
श्रीधर पाठक द्वारा ब्रज भाषा में जो रचनाएँ हैं, उनकी अगर बात करें, ये मौलिक काव्य है। उसमें कश्मीर कश्मीर सुषमा है, जो कि 1904 ईस्वी में इन्होंने लिखी, इसका ज़िक्र हम ऊपर भी कर चुके हैं। इसकी रचना 1904 ईस्वी में हुई थी, किसमें ब्रज भाषा की ये मौलिक रचना मानी गई है, किसकी? श्रीधर पाठक की। दूसरी रचना है मनोविनोद, अठारह ईस्वी में इसका रचना काल माना गया है। इसके बाद अगर बात करें, श्रीधर पाठक ने एकांतवासी योगी की रचना लावनी या ख्याल शैली में की है। एकांतवासी योगी हर्मिट जो मूल रचना है, इसका अनुवाद है और ये किसकी रचना है? गोल्ड स्मिथ की रचना है। लेकिन इन्होंने इसे खड़ी बोली में और लावणी या ख्याल शैली में इसकी रचना इन्होंने की है। इसके साथ साथ श्रांत पथिक की रचना इन्होंने रोला छंद और खड़ी बोली में की है, क्योंकि श्रांत पथिक 1902 ईस्वी में ये आप ध्यान रखें, ट्रैवलर जो मूल रचना है उसका अनुवाद है, खड़ी बोली में अनुवाद किया गया है और इसमें छंद कौन सा प्रयोग किया गया है, रोला छंद का प्रयोग इन्होंने किया है। श्रीधर पाठक द्वारा खड़ी बोली में रचित प्रथम जो कविता है वो गुणवंत हेमंत है तथा खड़ी बोली की प्रमुख पुस्तक एकांतवासी योगी है। एकांतवासी योगी किसका अनुवाद है? हर्मिट का अनुवाद है। महावीर प्रसाद द्विवेदी अठारह से 1938 ईस्वी इनका जो समय काल है, इनका जन्म रायबरेली के दौलतपुर गाँव में हुआ था और इन्हीं के नाम पर इस युग का नाम रखा गया द्विवेदी युग। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है, हम पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी को पद्य रचना की एक प्रणाली के प्रवर्तक के रूप में पाते हैं। यानी उन्होंने पद्य रचना की एक प्रणाली का प्रवर्तन किया, उसके प्रारंभकर्ता के रूप में हम किसको देख सकते हैं? महावीर प्रसाद द्विवेदी को देख सकते हैं। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने गद्य और पद्य दोनों के लिए खड़ी बोली में सामान्य बोलचाल की भाषा को प्राथमिकता देने की वकालत की है। महावीर प्रसाद द्विवेदी के अनुदित और मौलिक लगभग 80 ग्रंथ मिलते हैं, ये आप यहाँ ध्यान में रख सकते हैं। उसके बाद अगर बात करें तो इन रचनाओं में अगर देखें, काव्य संग्रह की बात करें तो काव्य मंजूषा है, सुमन है 1923 ईस्वी, कान्य कुब्ज अबला विलाप है, देवी स्तुति शतक है, कान्य कुब्जावली व्रतम है। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने जो लिखा है परिभाषा है इनकी देखिए, कविता का विषय मनोरंजन एवं उपदेशजनक होना चाहिए। यमुना के किनारे केली कोतुल का अद्भुत वर्णन बहुत हो चुका, नए परकियाओं का प्रबंध लिखने की अब कोई आवश्यकता है और न ही स्वकीयाओं को। ये नायिका के प्रकार है, परकिया नायिका और स्वकीया नायिका के गतागत की पहेली बुझाने की, चींटी से लेकर हाथी पर्यंत, भिक्षु से लेकर राजा पर्यंत, मनुष्य बिंदु से लेकर समुद्र पर्यंत, जल अनंत आकाश, अनंत पृथ्वी, अनंत पर्वत सभी पर कविता हो सकती है। यानी जो काव्य रचना की जा रही थी केवल नायिकाओं के सौंदर्य वर्णन पर, उनके भावों को आधार बनाकर, लेकिन यहाँ पर द्विवेदी जी क्या कहते हैं कि कविता किसी एक जगह बांधी नहीं जा सकती, कविता का विषय मनोरंजन और उपदेशजनक होना चाहिए। यहाँ पर ये बात करते हैं कि काव्य की रचना जब भी की जाए तो ये ध्यान में रखें कि उससे मनोरंजन हो या उससे हमें कोई उपदेश प्राप्त हो और उसका विषय कोई भी हो सकता है। महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा जो अनुदित रचनाएँ हैं उसमें अगर देखें विनय शतक, ये किसकी रचना है? भर्तृहरि। भर्तृहरि के वैराग्य शतक का दोहों में इन्होंने अनुवाद किया है। उसके बाद विहार वाटिका, ये जयदेव की रचना है और जयदेव के गीत गोविंद का अनुवाद उन्होंने विहार वाटिका के नाम से किया है। उसके बाद रचना है स्नेहमाला, ये भर्तृहरि की रचना है और इनके श्रृंगार शतक का दोहों में अनुवाद किया है। श्रृंगार शतक इनकी रचना मूल रचना है जिसका अनुवाद उन्होंने स्नेहमाला के नाम से किया है। यहाँ ये आप ध्यान में रखें, गीत गोविंद जयदेव की मूल रचना है और बिहार वाटिका इसका अनुदित भाग है। उसके बाद गंगा लहरी की अगर बात करें तो ये पंडित राज जगन्नाथ की जो रचना है गंगा लहरी, उसी का सवैया अनुवाद इन्होंने किया है। ऋतु तरंगिणी, ये कालिदास की जो रचना है ऋतु संहार, उसका छाया अनुवाद है किस नाम से? ऋतु तरंगिणी के नाम से। महावीर प्रसाद द्विवेदी की प्रसिद्ध कविता सर्गो नरक ठिकाना नहीं है। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध अठारह सौ पैंसठ से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने आधुनिक काल का सूरदास इसको कहा है। किसको कहा है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध। ये आप ध्यान में रखें कि इनको डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने आधुनिक काल का सूरदास कहा है। दो तरह से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। आधुनिक काल के सूरदास कौन है तो उसमें आप नाम बताएँगे, या डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने आधुनिक काल का सूरदास किसे कहा है, या इसके साथ साथ अयोध्या सिंह उपाध्याय को आधुनिक काल का सूरदास किसने कहा है, नाम से पूछा जा सकता है। तो आंसर रहेगा डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त। इन्हें कवि सम्राट भी कहा जाता है। हरियोध के तीन प्रमुख ग्रंथ मिलते हैं काव्य, जो प्रबंध काव्य हैं। उसमें सबसे पहला है प्रिय प्रवास। प्रिय प्रवास की अगर बात करें 1914 ईस्वी में लिखा गया, इसमें 17 सर्ग है और इसमें अगर हम देखें तो कृष्ण के बचपन से लेकर मथुरा प्रस्थान तक का वर्णन है। यानी जब कृष्ण बचपन से लेकर मथुरा चले गए तब तक के उनके जीवन का वर्णन है और इसमें सर्ग कितने हैं? सत्रह। दूसरा है पारिजात। पारिजात की अगर बात करें तो उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में रचना काल है, इसमें पंद्रह सर्ग है और आध्यात्मिक एवं धार्मिक विषयों का वर्णन इसमें किया गया है।
वैदेही वनवास की अगर बात करें 1941 ईस्वी की ये रचना है 18 इसमें सर्ग हैं और इसमें राम के द्वारा सीता के निर्वासन की कथा कही गई है। वैदेही वनवास नाम से स्पष्ट है, वैदेही यानी सीता सीता के वनवास के बारे में इसमें वर्णन किया गया है। तीनों ही प्रबंध काव्य ध्यान में रखें। प्रिय प्रवास में सत्रह सर्ग है, पारिजात में पंद्रह और वैदेही वनवास में अठारह। प्रिय प्रवास को खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और प्रिय प्रवास का सर्वप्रथम नाम ब्रजा ब्रजांगना विलाप था। ब्रजांगना यानी ब्रज की जो नारी है, गोपिका है, उसके उसका विलाप, क्योंकि जब कृष्ण ब्रज से चले जाते हैं, हम प्रिय प्रवास का जो हमने किया था जिसमें राधा अपने योग का वर्णन करती हैं, कृष्ण से मिलने की कामना करती है, तो वो भी तो ब्रज की ही नायिका है। तो संपूर्ण काव्य संस्कृत के वर्णवृत्तों पर आधारित है। आचार्य शुक्ल ने प्रिय प्रवास को महाकाव्य नहीं माना, ये बात भी यहाँ बहुत महत्वपूर्ण है कि किस कवि ने या किस आलोचक ने प्रिय प्रवास को महाकाव्य नहीं माना, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रिय प्रवास को महाकाव्य नहीं माना। हरिऔध के अन्य प्रमुख काव्य ग्रंथों की अगर बात करें तो इनके जो ब्रज भाषा में हमें काव्य ग्रंथ मिलते हैं, कृष्ण शतक है, रसिक रहस्य अठारह सौ निन्यानवे, प्रेमाम्बु रिधि है, प्रेम प्रपंच है, प्रेमाम्बु प्र, प्रश्रवण है, प्रेमाम्बु प्रवाह है, चोखे चोपदे हैं, चुभते चोपदे हैं, पदम प्रसुन है, बोलचाल, रस कलश, फूले पत्ते, फूल पत्ते, कल्पलता, ग्राम गीत, हरिऔध सतसई बहुत महत्वपूर्ण रचना है। मर्म स्पर्श इनकी महत्वपूर्ण रचनाओं में है, ये आप यहाँ ध्यान रख सकते हैं। हरिऔध द्वारा ब्रज में ब्रज भाषा में रचित रस कलश, इसका समयकाल 1931 ईस्वी, एक रीति ग्रंथ है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इसको ध्यान में रखें कि रस कलश की किस काल के अंतर्गत है या किस तरह का ग्रंथ है, तो ये एक रीति ग्रंथ है। समय काल इसका क्या है, 1931 है। किस भाषा में लिखा गया है, ब्रज भाषा में लिखा गया है। तो ये आप यहाँ ध्यान में रख सकते हैं। तो ये आज के हमारे द्विवेदी युग के कुछ प्रश्न थे, बाकी के प्रश्न हम अगले वीडियो में करेंगे। उम्मीद करती हूँ कि प्रश्न आपके लिए बहुत उपयोगी सिद्ध होंगे, ऐसी मेरी कामना है। इसी तरह चैनल से जुड़े रहें, तैयारी करते रहें, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।